हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर, जहां इस अपने क्वेश्चन आंसर डिस्कशन सेशन में आज हम जिस सवाल पर चर्चा करने जा रहे हैं वह सवाल है, दुर्खीम और मर्टन एनोमी की व्याख्या कैसे करते हैं, इसका आलोचनात्मक परीक्षण करें। तो चलिए हम आज की अपनी इस चर्चा को शुरू करते हैं। एमिल दुर्खीम और रॉबर्ट के मर्टन प्रमुख समाजशास्त्री हैं जिन्होंने एनोमी की अवधारणा में योगदान दिया, हालांकि उनके दृष्टिकोण कुछ पहलुओं में भिन्न हैं। समाजशास्त्र के संस्थापक व्यक्ति दुर्खीम ने विशेष रूप से तेजी से बदलते समाजों में सामाजिक मानदंडों और मूल्यों में गिरावट के रूप में एनोमी अर्थात विसंगति की व्याख्या की। उन्होंने एनोमी को रोकने में सामाजिक एकीकरण और विनियमन की भूमिका पर प्रकाश डाला। दुर्खीम के अनुसार एनोमी तब होती है जब व्यक्ति सामाजिक मानदंडों से अलग महसूस करते हैं, जिससे उद्देश्यहीनता और नैतिक भ्रम की भावना पैदा होती है। उनके काम ने सामाजिक व्यवस्था बनाए रखने में सामूहिक विवेक और सामाजिक एकजुटता के महत्व पर जोर दिया। वहीं इसके विपरीत बीसवीं सदी के मध्य में विकसित मर्टन का सिद्धांत सांस्कृतिक लक्ष्यों और उन्हें प्राप्त करने के लिए उपलब्ध साधनों के बीच तनाव पर केंद्रित था। उन्होंने तर्क दिया कि सामाजिक संरचनाएं ऐसी स्थिति पैदा कर सकती हैं जहां हर किसी को सफलता के वैध साधनों तक समान पहुंच नहीं होगी, जिससे निराशा और विसंगति अर्थात एनोमी पैदा होगी। इस तनाव के प्रति व्यक्तियों की प्रतिक्रियाओं को पांच प्रकारों में वर्गीकृत किया: अनुरूपता, नवीनता, कर्मकांड, पीछे हटना और विद्रोह। सामाजिक मूल्यों पर दुर्खीम के जोर के विपरीत मर्टन का सिद्धांत सामाजिक दबावों के प्रति व्यक्तिगत अनुकूलन पर केंद्रित था, जबकि दुर्खीम का परिप्रेक्ष्य अधिक वृहद स्तर का है और सामाजिक एकीकरण की भूमिका पर केंद्रित है। मर्टन का सिद्धांत तनाव के प्रति व्यक्तिगत प्रतिक्रियाओं की सूक्ष्म स्तर की गतिशीलता पर प्रकाश डालता है। दुर्खीम की एनोमी सामूहिक मानदंडों के कमजोर होने से संबंधित है, जबकि मर्टन की एनोमी अवरुद्ध अवसरों का सामना करने वाले व्यक्तियों द्वारा अनुभव किए गए तनाव से संबंधित है। संक्षेप में, दुर्खीम और मर्टन एनोमी की अवधारणा में विशिष्ट लेकिन पूरक अंतर्दृष्टि प्रदान करते हैं। दुर्खीम विसंगति को अर्थात एनोमी को रोकने में सामाजिक एकीकरण और सामंजस्य की भूमिका पर बल देते हैं, जबकि मर्टन का ध्यान सामाजिक लक्ष्यों और उन्हें प्राप्त करने के साधनों के बीच तनाव पर है, जिससे व्यक्तिगत अनुकूलन होता है। उनके सिद्धांत मिलकर हमारी समझ को समृद्ध करते हैं कि सामाजिक ताकतें व्यक्तियों के व्यवहार और सामाजिक एकजुटता को कैसे प्रभावित करती हैं। धन्यवाद। आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।